हेलो एवरीवन, आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ bhindi की एक ऐसी रेसिपी जो कि इतना ज़्यादा टेस्टी और मज़े की बनती है कि जिन लोगों को bhindi पसंद भी नहीं है, अगर उन्होंने भी एक बार इस तरीके से bhindi को खा लिया तो ये उनकी favourite हो जाएगी। तो आज हम बनाएंगे बहुत मज़े की masala dahi wali bhindi, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने लिया यहाँ पर एक कढ़ाई और कढ़ाई गर्म है तो उसमें अब तेल डाल देना है। तो यहाँ पर चार टेबल स्पून मैंने तेल डाल दिया और यहाँ पर bhindi लिया मैंने 300 ग्राम और इसे इस तरीके से लंबा लंबा ही मैंने कट कर लिया है। और अब इस bhindi को इस तेल में डाल देंगे और इसे फ्राई कर देंगे। इसे इतना फ्राई करना है कि ये एकदम नरम ना पड़े या इसका कलर चेंज ना हो। तो देखिए यहाँ पर मैंने bhindi को फ्राई कर लिया है और बहुत ज़्यादा कलर जो है इसका डार्क नहीं हुआ है। तो अब हमें bhindi को निकाल लेना है। तो यहाँ पर मैंने bhindi निकाल लिया है और अब इसी कढ़ाई में और तेल डाल देते हैं। तो यहाँ पचास एम एल तक तेल मैंने और ऐड कर दिया और अब तेल को गर्म होने देना है। जब तेल गर्म हो जाए तो उसमें डाल देते हैं हींग। डाल दिया मैंने वन फोर टी स्पून और यहाँ पर मैंने आधा टी स्पून सरसों डाल दिया है, हाफ टी स्पून ज़ीरा डाल दिया है और ये मैंने कड़ी के पत्ते डाल दिए हैं यहाँ पर। और इन सबको तड़कने देते हैं, इनका कलर जो है वो बदल जाए। तो देखिए कलर इनका बदल चुका है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब उसमें दो मीडियम साइज़ की चॉप की हुई प्याज डाल देना है और प्याज को भी हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। तो देखिए प्याज यहाँ पर भून गई है। तो अब इसमें ऐड कर देते हैं अदरक और लहसुन। तो यहाँ वन टेबल अदरक, वन टेबल स्पून अदरक ले लिया, वन टेबल स्पून लहसुन जो उसे ग्रेट करके मैंने लिया हुआ है। आप चाहें तो इसके बदले में पेस्ट भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और इसे भी अच्छी तरीके से भून लेते हैं। तो अदरक लहसुन भी बहुत अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो अब उसमें डाल देते हैं एक मीडियम साइज़ की टमाटर का पेस्ट मैंने डाल दिया है। और अब इसे भी भूनना है, लेकिन इसी के साथ हमें इसमें कुछ पाउडर मसाले भी ऐड कर देने हैं, जिसमें मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून जो है हल्दी पाउडर ले लिया है, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं, धनिया पाउडर वन टेबल स्पून डाल देना है, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून डाल देते हैं। और अब इन्हें अच्छी तरीके से हमें भूनना है और साथ ही इसके हमें नमक भी ऐड कर देना है। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल लीजिए। और अब अच्छी तरीके से इसे भून लेते हैं ताकि मसाला जो है वो अच्छे से भुन जाए। अच्छे से मसाले भुने होते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मसाले हमारे बहुत अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो अब उसमें डाल देना है हमें दही। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से फेंटी हुई मैंने दही ले ली है और ये खट्टी दही नहीं है, याद रखें कि यहाँ पर खट्टी दही बिल्कुल नहीं लेना है। और अब दही को भी इसमें अच्छी तरीके से हमें मिलाना है, फ्लेम को स्लो करना है और भूनना है ताकि दही का जो पानी है वो सारा का सारा ड्राई हो जाए। उस वक्त तक हमें इसे भूनते रहना है। तो देखिए मसाले का कलर बहुत अच्छा आ गया है, दही का पानी एकदम ड्राई हो चुका है। तो अब हम उसमें डाल देना है पानी। तो जो बाउल में मैंने दही निकाला था उसी में मैंने पानी ले लिया है। तो यहाँ पर एक कप पानी जो है वो मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है और अब इसे मिला लेना है।
और उसके बाद इसमें जो है थोड़ा सा उबाल आने देना है। तो यहाँ पर उबाल आने लगा है। तो अब हम इसमें फ्राई की हुई bhindi डाल देते हैं और इसे अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। और अब इसे कवर कर देना है और इसे पका लेना है। कवर करके उतनी देर तक इसे पका लें कि इसकी ग्रेवी जो है वो गाढ़ी हो जाए। तो ये देखिए मैंने इसे कवर करके पका लिया है और आप देख सकते हैं कि अच्छी सी ये ग्रेवी इसकी थिक हो चुकी है और जो bhindi के ऊपर जो है वो मसाले की सारी कोटिंग आ चुकी है। तो अब इसमें हमें डाल देना है धनिया के पत्ते और गरम मसाला पाउडर आधा टीस्पून यहाँ पर डाल देना है। कसूरी मेथी ले लिया मैंने वन टेबल स्पून और कसूरी मेथी को थोड़ा सा सेक के और हाथों पे मसल के इसे डाल देते हैं, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। और अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेते हैं, हल्के हाथों से मिलाएँ क्योंकि bhindi पक चुकी है, नहीं तो bhindi टूट जाएगी। तो हल्के हाथों से इसमें चमचा चलाएँ। तो देखिए बढ़िया सा bhindi हमारी तैयार है। बस इसे आधा मिनट के लिए कवर कर देते हैं और उसके बाद इसकी प्लेटिंग करते हैं। तो यहाँ पर बढ़िया सी चटपटी सी हमारी bhindi जो है वो बनकर तैयार है। इसे सर्व कीजिए रोटी के साथ, चावल के साथ, बहुत अच्छा लगेगा। आप अपने बच्चों को इसे टिफ़िन में भी दे सकते हैं, उन्हें बहुत पसंद आएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी वीडियो को लाइक कर लें। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ।